एक चिलाई के बाद ऐसे करें खाने पीने की चीजों की शॉपिंग 18 प्रतिशत तक होगी बचत इस तरह से मैंने काफी पैसे बचा पाएंगे नए दिल्ली, किट्स एंट सिविसेज टेक्स के डाइरे में आनवाली कई ऐसी चीजे हैं जिनकी थोड़ी सी शाकल बदल जाए तो उनकी कीमत काफी बदल जाएगी उदारन के तौर पर काजू पर अभी महज 5 पीस अधी GST तै किया गया है लेकिन अगर इसमें नमक लग गया तो इस पर सीधे 18% टेक्स लगेगा और वो आप भरेंगे हम आपको उन प्रोड़ाक्ट्स के बारे में बता रहे हैं जिन पर आप काफी पैसे बजा सकते हैं पैकिंग बदलने से बदल जाएगा टेक्स रेट आटा ब्रांडेट आटे पर 5% की दर से GST लगेगा अगर आप 20 रुपे किलो का 10 किलो आटा खरीदते हैं तो यहाँ आपको 220 रुपे का मिलेगा अगर इसी क्वालिटी का आटा आप अप अब्रांडेट खरीदते हैं तो यहाँ आपको 200 रुपे में मिलेगा क्योंकि इस पर 6 GST है याद रखें की हर पकेट बंद प्रोडाक्ट प्रांडेट नहीं होता वहीं प्रोडाक्ट प्रांडेट की केटेगरी में आएगा जिसका ट्रेड मार्क रजिस्टर्ड है दालों पर बचा सकते हैं 5% चावल, चीनी, दाल, बेसंट, मैदा इन सभी अनपेक्ट फूड आइटम्स टेक्स की दरशून्य प्रतिशत टै की गई है अगर यही प्रोडाक्ट आप पेक्ट और ब्रांडेट लेते हैं तो आपको 5 प्रतिशत की दरसे टेक्स देना होगा फले ही वह ब्रांड बढ़ा हो या छोड़ा ताजी सब्जियां खरीदे और बचाएं पैसे सब्जियां ताजा सब्जियों पर 0 पी सदी GST है जबकि फ्रोजन या फ्रीजवद सब्जियों पर 5 पी सदी की दरसे टेक्स लगेगा इन में कच्ची और आधी तुकी सब्जियां भी शामिल है नारियल पानी इस तरह पड़ेगा मेहंगा, कोकोनट, ताजे नारियल पर 0 प्रतिशत GST तेह किया गया है वहीं पेकिट बंद कोकोनट वाट पर 12 प्रतिशत X तेह किया गया है काजू पर हो सकती है बड़ी बचत्र, काजू, सामान ये काजू पर GCT की दर 5 प्रतिशत रोस्टेड, सौल्टेड या रोस्टेड और सौल्टेड काजू पर 18 प्रतिशत GST ड्रिंक पर कट्टी है जेब, चाय, चाय पर 5 प्रतिशत की दर से GST तेह किया गया है लेकिन इंस्टेंट टी, क्विक प्रिविंग ब्लेक टी, टी अरोमा जैसे चाय से बने ड्रिंक पर 18 प्रतिशत X है फ्रेश खरीदें और पैसे बचाएं फल, ताज फलों पर GCT की दर है 0 प्रतिशत स्क्वेश ओफ मैंगो, लेमन, ओरंज, पाइल, अपल और अन्य फलों पर 18 प्रतिशत X है इसी तरह से फ्रूट पल्प और फ्रूट बेस्ट ट्रिंक पर 12 प्रतिशत X है खरीबने से पहले जरूर जान ले यह बात दूद, दूद पर GST 0 प्रतिशत है लेकिन दूद से बने बीघरेजिस पर टेक्स की दर 12 प्रतिशत हो गई है इस प्रोड़ाक्ट पर 28 पीसदी लगेगा टेक्स कॉफी, सामान्य पैकेट बंद कॉफी पर GST की दर 5 प्रतिशत है इंस्टेंट कॉफी, कॉफी एरोमाया कॉफी एक्स्ट्रक्ट से बने प्रोड़ाक्ट पर 28 प्रतिशत एक्स है